आप सभी का स्वागत है। और देखिए निफ्टी में, Bank Nifty में उतार चढ़ाव लगातार बने हुए हैं, जबकि देखिए मंडे के दिन मार्केट में कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है, कहां पे कॉल या कहां पे पुट बाइंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल होने वाला है, चलिए आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने इस जगह वन डे का चार्ट ओपन किया है और वन डे के चार्ट पर अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छे देखिए लेवल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि मैंने आपको बताए भी थे। देखिए सबसे पहले अगर आप देखोगे तो चार दिन से देखिए, चार दिन से देखिए मार्केट इस लेवल को बार बार टच कर रहा है ऊपर के लेवल पे, जो कि अगर आप देखो तो इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है। यानी अगर आप देखोगे तो मार्केट में कहीं ना कहीं एक ऊपर का रेजिस्टेंस हमको बनते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि अड़तीस हज़ार दो सौ का रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। क्योंकि देखिए अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास मार्केट ऊपर जाता है, लेकिन मार्केट ऊपर जाने के बाद वहाँ से एक सेलिंग भी आपको देखने को मिल जाती है। ऐसे ही अगर हम बात करें तो नीचे की साइड जो आपको सपोर्ट देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है जे वाला, जे आपको देखने को मिलेगा इस जगह। देखिए मैं जे आपका सपोर्ट भी दिखाना चाहूँगा, जो सपोर्ट आपका इस जगह देखने को मिल जाता है सैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये का जे आपका नीचे की साइड का सपोर्ट है, यानी जे इसके लो का आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और मार्केट में आपको याद होगा कि इस वाले पॉइंट पे देखिए मार्केट में एक बड़ी सेलिंग आपको देखने को मिली थी। इस पर देखिए हमने अपने Telegram चैनल पे आपको पीई बाइंग करने की राय भी दी थी और काफ़ी ज़बरदस्त प्रॉफिट देखने को मिला था, क्योंकि मार्केट ने जो इस जगह लो मारा था वो अगर आप देखोगे तो अड़तीस हज़ार दो सौ तीस से देखिए इसने हाई मारा था, और इसी हाई से अगर आप मार्केट में देखोगे तो इसने नीचे की साइड लो मारा था, और इस लो में अगर आप देखोगे तो पूरा जो पॉइंट आपको देखने को मिले थे वो हज़ार पॉइंट देखने को मिले थे। क्योंकि हमने इस जगह देखिए क्या नोटिस किया था कि मार्केट ऊपर के लेवल से देखिए सेलिंग दे रहा है, तो इस जगह जब हमने सेलिंग किया यानी हमने इस लेवल पे पीई बाइंग किया तो मार्केट में ऊपर के लेवल से जो हमको प्रॉफिट देखने को मिला वो काफ़ी बड़ा देखने को मिला। और मार्केट में जो ऊपर की साइड देखिए एसएल था वो काफ़ी छोटा था, यानी हमारा रिस्क एंड रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा देखिए इस जगह मैच होते हुए दिखाई दिया। बाकी देखिए अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और मार्केट में अगर आप देखोगे तो ये आपका एक वॉल्यूम देखने को मिला जो कि रेड वॉल्यूम है। तो अब आगे कैसे काम करना चाहिए उसके बारे में हम पूरी जानकारी ले लेते हैं इस वीडियो में। बाकी देखिए आज का वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं दो हज़ार लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। देखिए फर्स्ट कॉल को हम कैसे बाइंग कर सकते हैं वो मैं आपको इस जगह बता देता हूँ। मार्केट में हो क्या रहा है अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको समझ में आएगा कि मार्केट में नीचे के लेवल से देखिए एक अच्छी खासी इस जगह आपको तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन उस तेज़ी से पहले अगर आप देखोगे तो एक अच्छी खासी आपको गिरावट भी देखने को मिलती इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक। अब इस जगह देखिए जिन लोगों ने सीई बाइंग किया वो काफ़ी ज़्यादा रिस्क पे बाइंग किया था, यानी उनको कुछ ना कुछ तो पता था। इतनी बड़ी गिरावट आने के बाद भी मार्केट ने इतनी बड़ी तेज़ी दिखाई है, वो कुछ ना कुछ पता था। तो अब देखिए हम क्या कर सकते हैं इसके अंदर कि मार्केट अगर अपने हाई के पॉइंट को निकालता है, जो कि आपका चार दिन से नहीं निकाल पा रहा है, अगर देखिए जी अपना अड़तीस हज़ार सौ के लेवल को ऊपर की साइड निकाल देता है तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। लेकिन इसको निकालना पड़ेगा अपने हाई को। देखिए इसमें मैं लॉजिक बताता हूँ। पहले तो मैंने आपको बताया कि भाई इसको अपने हाई को निकालना पड़ेगा, प्लस इसमें जो एक कैंडल बनेगा, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके ऊपर एक भी कैंडल नहीं बना है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक भी कैंडल नहीं बना है, ठीक है। अगर इस पॉइंट के ऊपर एक कैंडल बन जाता है और वो ग्रीन कैंडल बनता है, ठीक है। ग्रीन कैंडल मतलब कि ओपनिंग नीचे और क्लोजिंग ऊपर की साइड देना चाहिए, और जो कैंडल जो बनेगा वो ग्रीन कैंडल बनेगा, ठीक है। यहाँ पे कौन सा कैंडल बनेगा, ग्रीन कैंडल बनेगा। इसको हम देख सकते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे। हम किस पे देख सकते हैं, पंद्रह मिनट के चार्ट पे। अगर इस टाइप का कैंडल बन जाता है तो हम वहाँ पर क्या बाइंग करेंगे, हम सीई बाइंग करेंगे, ठीक है। और मार्केट कैसे इस जगह ब्रेकआउट देगा वो मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए कि ये आपका जो लेवल है, कौन सा लेवल है, ये आपका अड़तीस हज़ार सौ का लेवल है। मार्केट इस जगह ओपन हुआ, ओपन होने के बाद थोड़ा कंसोलिडेट किया और कंसोलिडेट करने के बाद जैसे इसने अपने इस लेवल को ऊपर की साइड क्रॉस किया, जो कि मैंने आपको बता के रखा है अड़तीस हज़ार सौ के लेवल पे, तो इस जगह हम सीई बाइंग करने के लिए तैयार रखेंगे। अब फिर हमारा टारगेट क्या होगा, तो टारगेट की बात कर लेते हैं। पहला टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार दो सौ का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो अड़तीस हज़ार तीन सौ बीस के समथिंग का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की बात करें तो अड़तीस हज़ार चार सौ चालीस के समथिंग का आपका देखने को मिलेगा। यानी इन तीन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं अगर मार्केट अपने लेवल के ऊपर निकलता है तो। कि अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह Bank Nifty का ऑप्शन चेन ओपन किया है। मंडे के दिन कॉल और पुट कहाँ पे बाइंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल होने वाला है। तो सबसे पहले तो मैं इस जगह डेटा की बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले देखिए इस जगह डेटा मैं आपको दिखाना चाहूँगा कॉल के साइड का, कि कॉल के साइड अगर आप देखोगे तो नौ लाख सात हज़ार चार सौ ग्यारह के समथिंग का आपको कॉल के साइड ओ आई देखने को मिल जाता है। जबकि अगर हम बात करें पुट के साइड का, तो पुट के साइड आपको देखने को मिलता है सात हज़ार सत्तर हज़ार के समथिंग का आपको पुट के साइड का देखने को मिल जाता है। यानी अगर हम कहीं ना कहीं बात करें तो कॉल के साइड काफ़ी ज़्यादा डेटा आपको इस जगह देखने को मिल जाता है, क्योंकि मार्केट ने ओपन देने के बाद इस जगह नीचे की साइड क्लोजिंग दिया है, तो जो ऊपर की साइड लोगों ने बाइंग किया था वो कहीं ना कहीं इस जगह ट्रैप होते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, जैसे कि मैंने आपको बता के रखा है कि ऊपर की साइड एक रेजिस्टेंस हमको देखने को मिलता है जो कि अड़तीस हज़ार सौ का है। अब देखिए, इस जगह मैं अड़तीस हज़ार का भी दे सकता था, क्योंकि हर किसी के मन में क्या दिखाई दे रहा है, ये साइकोलॉजी लेवल दिखाई दे रहा है अड़तीस हज़ार का। लेकिन मार्केट क्या करता है, ये अड़तीस हज़ार के ऊपर जाता है और अड़तीस हज़ार सौ तक भी जाता है, लेकिन उस जगह टिकता नहीं है। अगर मार्केट टिकेगा नहीं तो ऊपर कैसे जाएगा। और मार्केट में अगर आपने देखा होगा तो काफ़ी बार मार्केट इस लेवल तक जा रहा है लेकिन ऊपर की साइड नहीं निकल रहा है। लेकिन अब की बात देखिए, अगर मार्केट इस जगह अड़तीस हज़ार सौ के ऊपर निकलता है जब भी हम इसमें सिक्की की पोजीशन बना सकते हैं और मार्केट में जो आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है वो कहीं ना कहीं दो सौ से लेके तीन सौ पचास पॉइंटों की आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन मंदी की बात करते हैं कि मंदी आपको कैसे देखने को मिल सकती है, तो मंदी के लिए देखिए आपको सैंतीस हज़ार आठ सौ पर नज़र रखना चाहिए। अगर मार्केट एक जगह सैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे जाता है तो कहीं ना कहीं आपको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है और इस जगह सेलिंग में आपको पुट बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए मार्केट अभी क्या हुआ था कि मार्केट ऊपर की साइड ओपन हुआ था, यानी हाई पॉइंट पे ओपन हुआ था और हाई पॉइंट पे ओपन होने के बाद मार्केट नीचे की साइड आया। जब मार्केट नीचे की साइड आया तो जितने भी लोगों ने ऊपर की साइड जे सी ई जो बाइंग किया था और एस एल नहीं लगाया था, उन लोगों ने क्या किया, इसको होल्ड किया। और जब होल्ड किया तो उसमें कहीं ना कहीं एवरेज भी किया होगा प्राइस का। तो मान लीजिए कि अगर आपने ऊपर दो सौ रुपये का कोई कॉल बाइंग किया तो अगर वो नीचे अस्सी रुपये का आ गया या आपका इस जगह एक सौ पचास पॉइंट पे आ गया तो आपने उसको कहीं ना कहीं एवरेज किया होगा, आपने और क्वांटिटी बाइंग किया होगा, जिसके वजह से आपको सीई के अंदर क्वांटिटी दिखाई दे रही है। अब ये ट्रैप में से कब बाहर निकलेंगे, जब मार्केट आपका अड़तीस सौ को ऊपर की साइड पार करेगा। और सेलिंग हमको कब देखने को मिलेगी, जब ये आपका सैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे जाएगा। ये जो वीडियो बिल्कुल पूरा देखते हैं उनको काफ़ी कुछ इस जगह सीखने को मिलता है और अपॉर्चुनिटी भी इस जगह देखने को मिलती है। अब देखिए जो लेवल मैंने आपको बताए थे बिल्कुल लेवल टू लेवल मार्केट काम करते हुए दिखाई दे रहा है और इस जगह आपको बहुत सारी चीज़ें इस जगह समझने आने वाली हैं। जैसे कि अगर आप देखो तो मैंने आपसे बोला था कि भाई इस, इस लेवल को देखिए मार्केट पार नहीं कर रहा है, इस जगह भी अगर आप देखो मार्केट पार नहीं कर रहा है और इस जगह भी अगर आप देखो मार्केट पार नहीं कर रहा है, जो कि कहीं ना कहीं हमको देखने को मिलता है इस जगह अड़तीस हज़ार दो सौ का लेवल। कौन सा लेवल दिखाई देता है? अड़तीस हज़ार दो सौ का लेवल, यानी मार्केट इसी लेवल से नीचे की साइड सेलिंग दे रहा है। नीचे की साइड बात करते हैं तो नीचे की साइड देखिए जे वाला जो पॉइंट है, जे एक कहीं ना कहीं एक आपका देखिए सपोर्ट का पॉइंट दिखाई दे रहा है, यानी इसका जो लो है वो कहीं ना कहीं इस पर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि हमको नीचे की साइड देखने को मिलता है इस जगह सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार सात सौ तीस का। जी हमको क्या देखने को मिलता है, सैंतीस हज़ार सात सौ तीस का ये इसका सपोर्ट पॉइंट है और ऊपर वाला आपका हाई पॉइंट है, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ आपको समझना है, जैसे ही मार्केट ने देखिए इसको पार किया था तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक सेलिंग पॉइंट लगा हुआ था, यानी लोग इस पर सेलिंग करने के लिए तैयार थे और मार्केट में उसके वजह से अगर आप देखोगे तो इस जगह देखिए आपको सीधे सीधे इसी जगह से आपको 500 पॉइंटों का बेनिफिट देखने को मिला। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं कि अगर मार्केट कंसोलेट करने के बाद अगर ये नीचे की साइड निकलता है, कैसे निकलता है, इस पॉइंट को ये तोड़ नहीं रहा है, अगर ये नीचे की साइड इस पर निकल जाता है, ऐसे कंसोलेट किया और फिर नीचे की साइड जाता है, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, हम इसमें सेलिंग कर सकते हैं, यानी नीचे की साइड हम पुट बाइंग कर सकते हैं अगर मार्केट इसके प्राइस के नीचे निकलता है तो, ठीक है, क्योंकि मार्केट इसके नीचे निकलना चाहिए। अब देखिए इसमें कंडीशन क्या है कि जो आपका कैंडल बनेगा, जो आपका कैंडल बनेगा, इस कैंडल में देखिए ओपनिंग आपका ऊपर की साइड हो लेकिन क्लोजिंग आपका नीचे की साइड होना चाहिए, जो कि वन आवर्स का कैंडल होना चाहिए। मैंने आपको लगा के रखा है, वन आवर्स का कैंडल होना चाहिए और नीचे की साइड क्लोजिंग देना चाहिए। तो मार्केट इस जगह नीचे की साइड क्लोजिंग देगा तो हमको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। किसमें देखने को मिल सकती है, पुट के अंदर देखने को मिल सकती है। अब इसमें देखिए मैंने लॉजिक तो आपको समझा दिया है, अब इसमें टारगेट क्या होगा, तो टारगेट की हम बात कर लेते हैं। टारगेट हम इतना ही लेंगे, इसका जो लो है उतना ही हम टारगेट लेके चलेंगे। पहला टारगेट हमको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार छः सौ बीस के समथिंग का, दूसरा टारगेट हमको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार पाँच सौ दस के समथिंग का, और लास्ट टारगेट हमको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार चार सौ के समथिंग का। यानी ऊपर के लेवल पे हम इन इन लेवल के लिए काम कर सकते हैं, जो कि आपको 300 पॉइंट के लेवल इस जगह देखने को मिल जाते हैं। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए आगे वीडियो बढ़ाते हैं। देखिए अगर आप कॉल बाइंग करने में कंफर्टेबल होते हो तो नीचे की साइड हम कॉल किस लेवल पे बाइंग कर सकते हैं वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए एंजल Zerodha UPSTOX Alice Blue के साथ और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप में, जिसमें निफ्टी और Bank Nifty के अपडेट आपको दिए जाते हैं, साथ ही साथ आपको ऑनलाइन क्लास दिया जाता है। तो अभी डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए हमारे लिंक से और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप में। अब देखिए नीचे की साइड हम एक जगह कहाँ पे एक जगह कॉल बाइंग करके चल सकते हैं, जो कि अगर हम बात करें तो इस लेवल पे हम बाइंग करके चल सकते हैं। और इसी लेवल को मैंने आपको काफ़ी बार बता के रखा है, जो कि नीचे की साइड हमको छत्तीस हज़ार सात सौ साढ़े सात सौ के समथिंग देखने को मिलता है। अब देखिए इस लेवल पे हम क्यों बाइंग कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। पहले तो छत्तीस हज़ार सात सौ पचास पे हम इस पर क्या बाइंग करके चल सकते हैं, हम इस पर सी ई बाइंग करके चल सकते हैं। अब इस जगह देखिए ऐसा क्यों क्यों भाई इतना नीचे आके ही हम इस जगह सी ई बाइंग क्यों कर सकते हैं, क्योंकि देखिए सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो ये आपका गैप है, ठीक है, ये आपका पूरा गैप दिखाई दे रहा है। अब आपको पता है कि एक ना एक दिन तो ये इस जगह देखिए गैप फिल होता ही होता है, ठीक है। जैसे कि हमको ये पता था कि हाँ भाई ऊपर से ये सेलिंग आ रहा है, कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है, तो हमको इस जगह अपॉर्चुनिटी देखने को मिला सेलिंग का। आपको वॉच करना पड़ेगा मार्केट को, आपको मार्केट इतना आसानी से लेवल नहीं देगा, आपको लेवल देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि हाँ भाई इस लेवल पे लोग देखिए इस जगह सीई बाइंग करने के लिए तैयार थे, क्योंकि मार्केट देखिए कितनी बार इस जगह ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा था, किस लेवल के ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा था, इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार सात सौ पचास के, लेकिन मार्केट में हुआ क्या कि गैप के साथ ओपन हो गई, तो इनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिला। इस जगह अपॉर्चुनिटी में नहीं मिला, क्यों नहीं मिला? क्योंकि इस जगह से फिर मार्केट ऊपर निकल गया था, देखिए कंटिन्यू ऊपर निकल गया था। तो अब क्या हुआ कि जितने भी लोग इस जगह बाइंग करने के लिए तैयार थे वो इस जगह वेट कर रहे हैं कि ठीक है, वेट कर रहे हैं कि मार्केट फिर से इस लेवल पे आए तो हम कहीं ना कहीं इस जगह सीई बाइंग करने के लिए तैयार रहें, ठीक है। अब समझते हैं कि भाई नीचे की साइड कैसे आएगा। मान लीजिए जी आपका छत्तीस हज़ार सात सौ पचास का लेवल है, मार्केट नीचे आया, मार्केट नीचे आएगा, इसको सपोर्ट के तरीके से इसको लेगा, फिर यहाँ पर थोड़ा कंसोलेट करेगा इस जगह, ये कंसोलेट करेगा और कंसोलेट करने के बाद मार्केट ऊपर की साइड निकल जाएगा, ठीक है, यानी अपने हाई के ऊपर, यानी अपने हाई के ऊपर निकलेगा। तो हाई के ऊपर निकलने का मतलब कि हाँ भाई इस जगह जो बायर हैं वो एक्टिवेट हो रहे हैं, और जब बायर एक्टिवेट हो रहे हैं तो इस जगह हम क्या करेंगे कि सीई बाइंग कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम समझते हैं कि भाई अगर मार्केट हमको छत्तीस हज़ार सात सौ पचास में मिलता है तो इस लेवल पे हम सीई बाइंग करने के लिए तैयार रहेंगे। फिर हमारा जो टारगेट होगा वो टारगेट के बारे में बात करते हैं कि पहला टारगेट तो देखिए हमको इस जगह छत्तीस हज़ार आठ सौ चालीस का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार नौ सौ रुपये का हमारा दूसरा टारगेट होगा, क्योंकि साइकोलॉजी टारगेट है। और लास्ट टारगेट हमको सैंतीस हज़ार सौ का देखने को मिलेगा, यानी इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। ये बड़ी तेज़ी बड़ी मंदी कब आएगी और मार्केट इस जगह रेंज बाउंड आपको दिखाई दे रहा है। कुछ समय से देखिए मार्केट इस जगह रेंज बाउंड हो चुका है। तो बड़ी तेज़ी और बड़ी मंदी की बात कर लेते हैं इस जगह कि देखिए बड़ी तेज़ी तो आपको ऊपर के लेवल से ही देखने को मिलेगी, जो मैंने आपको क्लियर किया है कि अपने हाई के ऊपर निकलता है मार्केट, जो कि इस जगह मैं लिखना चाहूँगा अड़तीस हज़ार दो सौ के ऊपर निकलता है, जब आपको एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी, जो कि कहीं ना कहीं इस जगह 200 से लेके आपका इस जगह देखिए 350 पॉइंटों तक आपकी जा सकती है। मंदी की बात करें तो मंदी कहीं ना कहीं देखिए नीचे के लेवल से देखने को मिलेगी, जो कि कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो इस जगह सैंतीस हज़ार सात सौ पचास के नीचे जाने पर ही देखने को मिलेगी, यानी अपने लो के नीचे मार्केट जाता है जब भी इसमें एक सेलिंग देखने को मिल सकती है, जो कि कहीं ना कहीं 150 पॉइंटों से लेके आपको 400 पॉइंटों तक सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।